तो सभी दर्शकों को नमस्कार। साथियों देखिए, ऊपर हमने अभी आपको दिखाया गोट फार्म किए हुए हैं भैया, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाके देख। और देखिए ये नीचे मुर्गी पालन किए हुए हैं, थोड़ा सा झुक के चलना, लेकिन अभी आपको देखिए इधर पूरा देसी ब्रीड की है। भैया कौन सी नस्ल की है ये, ब्रीड की है बकरियाँ मुर्गियाँ?
ये सब देसी में है। तो सोनाली है ही।
सोनाली ब्रीड की लग रहा है, सोनाली पूरी है ना।
हाँ सोनाली है।
तो आइए हम लोग उस पार चलें थोड़ा सा। तो भैया ये सब सोनाली ब्रीड की हैं मुर्गियाँ, है ना?
हाँ हाँ सब सोनाली है।
अच्छा अच्छा, तो ये कितने हैं अभी, कितने बच्चे हैं ये सब टोटल?
ये सब टोटल मिला के 500 लाया था, कुछ मरे जिए हैं, मान के चलिए 450 से कम नहीं है, ऊपर ही हो गए।
अच्छा अच्छा, तो आप सफ़ेद वाला मुर्गा जो है नहीं रखे हैं?
नहीं नहीं, वो सफ़ेद वाला नहीं रखा मैं। क्या है कि गर्मी इतना हार्ड पड़ रहा था, गर्मी में सक्सेस होंगे नहीं, इसके लिए मैं यही लाया हूँ।
जी जी, हाँ हाँ, यही वाला आप लिए हैं।
हाँ यही क्वालिटी लाया हूँ ताकि ये सक्सेस रहेंगे।
ये सरवाइव कर जाते हैं गर्मी में।
हाँ हाँ,
अच्छा, चारे में क्या देते हैं आप इनको?
चारे में वही लाया हूँ, जहाँ से बच्चा लाया हूँ वहीं से चारा वारा सब मंगाता हूँ, सब उन्हीं से लाया हूँ।
सब उन्हीं से? अच्छा अच्छा, तो कहाँ से, किस हेचरी से मंगाते हैं आप?
ये हम बनारस से मंगाए हैं,
बनारस से कौन सा हेचरी है, कोई परिचित? नाम नहीं पता है। अच्छा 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 अच्छा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
ना था लेकिन याद नहीं है।
तो इनको, इनका क्या प्रबंधन है, किस तरह से इनको रखते हैं आप? जैसे कि मतलब इनको क्या चारा पानी कितने दिन के हैं, यह कैसे व्यवस्था करते हैं?
ये हो गए लगभग में ये हो गए 1.5 महीने के हो गए सर, 1.5 महीने के हो गए हैं।
कि 1.5 महीने के हो गए, ठीक है,
अभी वजन इनका आधा किलो 3 पाव 1 किलो ऐसा वजन है।
आधा किलो 3 पाव है अभी।
हाँ
अच्छा अच्छा, तो मान लीजिए 2-2.5 महीने में तैयार होते हैं, एक 1.5-1.5 केजी 2-2 केजी के लगभग।
हाँ हाँ, 2.5 महीना 3 महीना लगेगा, क्योंकि ये सफ़ेद वाले होते हैं तो पता है 1 महीना 15 दिन में तैयार हो जाते हैं।
हाँ हाँ, तो जी, तो अब तक जी जी, वो तो तैयार हो गए होते।
हाँ
तो इनकी डिमांड है आपके गांव गिराव में?
हाँ, इनका डिमांड है और लोगों का मांग था कि नहीं यही रखिए, इसके लिए मैं रखा हूँ।
अच्छा अच्छा,
2-4 दुकान वाले बोले कि नहीं मुझे एक क्वालिटी चाहिए।
हाँ हाँ, दुकान वाले कहे कि यही वाला चाहिए।
हाँ,
तो कितने का देते हैं आप उनको, अगर किसी को खरीदना हुआ 1 केजी का मुर्गा तो?
जो भाई मार्केट में दाम है वही लूँगा ना, ज़्यादा थोड़ी लूँगा।
जैसे 200 250 कितना देते हैं?
हाँ वही 250 300।
250 300 लगता है।
हाँ
अच्छा ठीक है। और अच्छा, इनमें सफेद वाले मुर्गे की अपेक्षा रोग प्रतिरोधक क्षमता ज्यादा होती है, ये रोगों से ज्यादा नहीं मरते हैं।
नहीं नहीं, इनको मैं 3 वैक्सीन आता है, एक हफ्ते पे बच्चा लाया, एक हफ्ते पे वैक्सीन, फिर 7 दिन पे, 14 दिन पे, 21 दिन पे इनको वैक्सीन दिया हूँ।
हाँ अच्छा, लाने के बाद बच्चों को तो हम सुनते हैं कि गुड़ और पानी मिला के दिया जाता है,
वो गुड़ पानी तो देते ही हैं, लेकिन एक हफ्ते के बाद उसको वैक्सीन दिया जाता है।
एक हफ्ते के बाद वैक्सीन दिया जाता है इनको।
हाँ
जी, इससे मरते नहीं है ना?
नहीं मरते नहीं है।
अच्छा अच्छा अच्छा, कितना इनका वजन हो जाएगा तो आप बेच देंगे इनको?
1 किलो 1.25 किलो हो जाएंगे, निकाल दूंगा।
निकाल देंगे आप।
हाँ,
अच्छा, इनमें कोई रोग होता है कि नहीं भैया? कोई संभावना होती है रोग की इनमें?
रोग तो अभी संभावना कोई है ही नहीं।
हाँ हाँ, हीट स्ट्रोक के हम सुनते हैं कि कुछ समस्या होती है गर्मियों में।
हाँ होती है, लेकिन हमारे यहाँ तो मैं वैक्सीन इसके लिए चलाया हूँ ताकि रोग आने से पहले ही ठीक रहे।
ठीक रहे ये सब। जी जी। अच्छा, तो अंडे वगैरह भी हम सुनते हैं कि कई लोग हेचरी वाले देते हैं सोनाली जिनको।
हाँ, एक जो है ना सोनाली, एक अंडा ज़्यादा देती है।
हाँ जी, देसी मुर्गी की अपेक्षा अंडा ज़्यादा देती है।
हाँ, अंडा ज़्यादा देती है।
जी जी, तो अंडे हाँ
लोगों का मांग मुर्गी का ज़्यादा है हमारे यहाँ कि भैया मुर्गा नहीं, मुझे मुर्गी दे दीजिए घर में पालने के लिए।
जी। अच्छा, पालने के लिए।
हाँ, अंडे के लिए।
अच्छा अच्छा, तो मुर्गी ही आप सेल कर देते हैं।
हाँ कर देते हैं, मुर्गी मुर्गा सब सेल करते हैं, मुझे सेल ही करना है।
अच्छा। <laughs> अच्छा, ये हेचरी वाले जो लोग कई बार हम देखते हैं कि बच्चे देते हैं सोनाली जिनको, तो कहते हैं कि भैया अंडा हमको चाहिए, तो ऐसा कुछ नहीं ना आपके यहाँ?
हाँ हाँ सर। नहीं नहीं, अपने यहाँ मैं कंपनी का नहीं डाला हूँ ना, अपना खुद का पैसा लगा के डाला हूँ, कंपनी का नहीं है कि चारा वो देंगे, पानी वो देंगे, मैं सब अपना लगाता हूँ।
हाँ, अपना खुद का डाले हैं। हाँ, तो ये जी जी, एक बच्चा आपको कितने का पड़ा है?
ये बच्चा मुझे पड़ा है 22 रुपये का, 22 रुपये का।
एक बच्चा हेचरी से आप 22 रुपए का लिए थे। अच्छा ठीक है, तो मान लीजिए तैयार होने में एक बच्चे को 2-2.5 महीने लगता है, तो कितना खर्च गिरता होगा, कुछ अंदाज कभी लगाए आप?
अभी तो फर्स्ट टाइम रखा हूँ, ये भी पहली बार रखा हूँ।
अच्छा, अभी पहली बार ही रखे हैं ये सेट वगैरह, पहली बार ही अभी आप लगवाए हैं।
हाँ, पहली बार लगाया हूँ।
अच्छा अच्छा, चलिए तो बहुत बढ़िया व्यवस्था है भैया तब तो। अच्छा देखिए उधर कुछ बैठी हैं मुर्गियां, वो कुछ दिक्कत है क्या उनको?
नहीं, कुछ दिक्कत नहीं है, ऐसे ही बैठे।
वो ऐसे ही बैठी हैं?
अभी जाएंगे देखिए
हाँ अच्छा, हाँ हाँ हाँ, ठीक है ठीक है, सब चल रही। <laughs> सब एक एक तरफ गोल गोल मतलब रुक जा रही हैं। <laughs> आप तक ये सफेद वाली होती तो इतना नहीं भागती, ये पकड़ाएंगी ही नहीं।
वो ये पकड़ाएंगे ही नहीं इसको आप।
जी, इनको बड़ा मुश्किल होगा निकालना होगा तो हमको लग रहा है।
हाँ, इनको क्या करना पड़ेगा, तिरपाल ला के इस साइड से ऐसा घुमा घुमा के उसी के अंदर से पकड़ना पड़ेगा।
जी, पकड़ना पड़ेगा इनको, हाँ जी जी। अच्छा चलिए भैया, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा आपका टेक्निक के ऊपर आप जो है बकरी फार्म खोले हैं, नीचे मुर्गी फार्म खोले हैं, बहुत अच्छा लगा, धन्यवाद भैया।